Hello everyone, welcome to pkselfstudy। तो चलिए आज 24 मई और शुरू करते हैं आज के टॉप 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। बिल्कुल नए फैक्ट के साथ फुल डिटेल में पढ़ेंगे ताकि एग्जामिनर किसी भी एंगल से हमसे क्वेश्चन पूछता है तो हमारा नंबर यहाँ से नहीं कटना चाहिए। और मैंने यहाँ पर सभी क्वेश्चन महत्वपूर्ण लिए, फालतू का आपको एक भी क्वेश्चन यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो वीडियो आपको एंड तक जरूर देखनी है। यदि आप एंड तक मेरे साथ बने रहते हो तो मैं आपसे वादा करता हूँ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको यहाँ पर बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ओके, चलिए तो हर रोज़ की तरह पहले हम क्विज करेंगे। ये क्विज जो है करंट अफेयर का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ पर मैं आपको स्ट्रेटजी के और करंट अफेयर के वो क्वेश्चन कवर कराता हूँ जो या तो पिछले एग्जाम में आए हुए हैं या आगे आने के चांस है। ओके, और कुछ लोग क्या करते हैं बीच में वीडियो को रोक देते हैं, छोड़ देते हैं, तो ऐसा मत कीजिए, वीडियो आपको एंड तक देखनी है। और जो लोग डेली देख रहे हैं वीडियो उनकी स्ट्रेटेजी और करंट अफेयर बहुत स्ट्रांग हो गई, ऐसा मेरा मानना है, क्योंकि ये आपको पता चलेगा जब आप किसी भी कोई पेपर देने जाओगे। ओके, चलिए आज की क्विज का पहला क्वेश्चन है, लावणी नृत्य भारत के किस राज्य से संबंधित है? लावणी नृत्य भारत के किस राज्य से संबंधित है? पैंगोंग सो झील, आजकल ये झील बहुत न्यूज में चली हुई है, तो ये झील भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के में है? सतीश धवन स्पेस सेंटर कहाँ पर है? सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिनको हम लौह पुरुष के नाम से जानते हैं, तो इनका जन्मदिन हम किस रूप में मनाते हैं? टिहरी बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? और जो टिहरी बांध है भारत का सबसे ऊंचा बांध है, तो ये किस राज्य में स्थित है? ओके, तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी। तो यदि आपको इनमें से एक का भी आंसर पता है तो भी आप वीडियो को रोककर नीचे कमेंट बॉक्स में सबसे पहले बताएं। नहीं पता है तो आप धैर्य बनाकर रखें, वीडियो के लास्ट में इन सब क्वेश्चंस के आंसर मैं आपको बताऊंगा। ओके, चलिए वो दोस्तों ये वीडियो सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप रेलवे की तैयारी कर रहे हो, एसएससी की तैयारी कर रहे हो, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए ये वीडियो बनाई जाती है। ओके, और यदि आप अपने चैनल pkselfstudy से पहली बार जुड़े हो तो आप अपने चैनल pkselfstudy को डेली करंट अफेयर्स की वीडियो के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लें और हाँ, साथ में बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि डेली करंट अफेयर्स की वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। और यदि आपको इसकी डिटेल में PDF फाइल चाहिए तो आप, आपको हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ पर आपको सारी PDF फाइल अवेलेबल हो जाएंगी। चलिए अब हम शुरू करते हैं 24 मई के करंट अफेयर्स। पहला क्वेश्चन आज का, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सबको मिलेगा रोजगार योजना शुरू करी है? सबको मिलेगा रोजगार, तो ये योजना शुरू करी है मध्य प्रदेश सरकार ने। मैं आपको बता दूं, जो दूसरे राज्यों में लोग फंसे हुए थे और अब वो मध्य प्रदेश के अंदर आ रहे हैं, यानी जो प्रवासी मजदूर हैं, तो हमारे यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने कहा कि उनको सभी को रोजगार दिलाया जाएगा, कोई भी बेरोजगार नहीं रहेगा। ठीक है, तो ये योजना शुरू करी है मध्य प्रदेश सरकार ने प्रवासी मजदूरों के लिए। और कुछ लोगों को मनरेगा के तहत काम दिया जाएगा, कुछ लोगों को जिस गांव से वे हैं उसी गांव में कोई ना कोई जो छोटी मोटी नौकरी दी जाएगी। ओके, तो सबको मिलेगा रोजगार योजना शुरू करी है मध्य प्रदेश सरकार ने।
ये आपको याद रखना है। और मध्य प्रदेश बहुत न्यूज में चला हुआ है, तो इसकी बहुत सारी योजनाएं हैं, तो मैंने यहाँ पर कुछ डाल दिए हैं। सबसे पहली योजना चली है अभी अभी दीदी वाहन सेवा योजना। दीदी वाहन सेवा योजना जो कि झाबुआ जिले से संबंधित है, झाबुआ जिले के से शुरुआत की गई है। तो ये बेसिकली महिलाओं के लिए है दीदी वाहन सेवा योजना। अगली योजना है चरण पादुका पहल। चरण पादुका पहल, इस योजना के तहत जो भी प्रवासी मजदूर है उनको मध्य प्रदेश सरकार चप्पल जूते मुहैया करवाएगी। जो नंगे पैर चल रहे हैं उनको चप्पल जूते दिए जाएंगे इस योजना के तहत। अगली योजना जन कल्याण संबल योजना। इस योजना के तहत बहुत सारी योजनाएं हैं, ठीक है। कोविड योद्धा कल्याण योजना, यानी जो हमारे कोविड योद्धा हैं उनके लिए। युवा स्वाभिमान योजना, जो युवा हैं उनके लिए। जीवन शक्ति योजना, जीवन शक्ति योजना के तहत जो गरीब महिलाएं हैं उनको मास्क बनाने हैं और सरकार एक मास्क उनसे ग्यारह रुपये में खरीदेगी। तो जीवन शक्ति योजना ये है। जीवन अमृत योजना, इस योजना के तहत मध्य प्रदेश सरकार एक करोड़ चूर्ण के पैकेट बांटेगी लोगों को, एक करोड़, जिससे उनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग हो जाए और वो कोरोना वायरस से लड़ने की उनमें क्षमता हो। टॉप पेरेंट ऐप उन्होंने शुरू किया बच्चों के लिए। और सबसे खराब शिशु मृत्यु दर भी मध्य प्रदेश के जो भी अभी भी आंकड़े आए थे, सबसे खराब शिशु मृत्यु दर और सबसे अच्छी नागालैंड की। तो ये इन सब कारणों से मध्य प्रदेश सरकार जो न्यूज में है। मध्य प्रदेश के जो सीएम कौन है? शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के सीएम है। लालजी टंडन यहाँ के राज्यपाल हैं। यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा टाइगर मिलेंगे, इसको बोला जाता है टाइगर स्टेट। मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको टाइगर मिलेंगे। और सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क भी यहीं पर है, ग्यारह नेशनल पार्क है मध्य प्रदेश के अंदर। सबसे ज़्यादा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के अंदर है। ओके, सोया प्रदेश बोला जाता है इसको क्योंकि सोयाबीन सबसे ज़्यादा यहीं पर होती है मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश के अंदर। तो ये सब बातें आपको ध्यान में रखनी है। अगला क्वेश्चन है, ऑर्डरमी नामक ई कॉमर्स ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो मैं आपको बता दूं, ऑर्डरमी जो ऐप है ये शुरू किया गया पतंजलि के द्वारा। देखो, जो भी फ्लिपकार्ट होता है, अमेजोन होती है, आप इनसे सामान मंगवाते हो, ठीक है, तो वह ऑनलाइन सामान मंगवाते हो आप इनसे। तो आप अब जो पतंजलि ने भी एक मोबाइल ऐप अपना लॉन्च किया ऑर्डर मी, तो अब अब आप इस पर भी ऑर्डर करके कुछ भी सामान मंगवा सकते हो, ठीक है। जिस तरह अमेजोन, फ्लिपकार्ट का जो ऐप है वहाँ से आप ऑनलाइन सामान मंगवाते हो कोई भी ऑर्डर करके, तो अब आप जो पतंजलि ने भी एक ऐप निकाला है जिसका नाम है ऑर्डर मी, ठीक है, तो इस ऑर्डर मी पर भी आप कुछ भी जो है ऑर्डर करके आप सामान मंगवा सकते हो। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पतंजलि ने ये मोबाइल ऐप लॉन्च किया है ऑर्डर मी। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व कछुआ दिवस किस दिन मनाया गया, यानी वर्ल्ड टर्टल डे? तो ये मनाया गया अभी अभी तेईस मई को। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तेईस मई को मनाया गया विश्व कछुआ दिवस। ओके, और अब मैं यहाँ पर आपको एक से तेईस मई तक के जो सभी महत्वपूर्ण दिवस होते हैं वो मैं आपको यहाँ पर कवर करवाऊंगा। सबसे पहले एक मई को हमने मनाया अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस, तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, आठ मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस, बारह मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस, सोलह मई को सिक्किम राज्य ने अपना स्थापना दिवस मनाया तो सिक्किम राज्य दिवस, अठारह मई को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस यानी इंटरनेशनल म्यूजियम डे, बीस मई को विश्व मधुमक्खी दिवस और इक्कीस मई को मनाया हमने आतंकवादी विरोधी दिवस। तो ये जो दिवस हैं आपको याद रखने हैं। ओके, चलिए जो लोग डेली देख रहे हैं उनको याद हो गए होंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने आत्मनिर्भर अभियान के तहत मधुमक्खी पालन के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए हैं? तो मैं आपको बता दूं इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पाँच सौ करोड़ रुपए भारत सरकार ने आत्मनिर्भर अभियान के तहत मधुमक्खी पालन के लिए जो है आवंटित किए हैं पाँच सौ करोड़ रुपए। ओके, और मधुमक्खी पालन को हम क्या कहते हैं? पीसी कल्चर। तो मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ एक बार आपको। देखो जो आत्मनिर्भर भारत है इसके तहत बीस लाख करोड़ का आर्थिक पैकेज दिया गया है। तो इसके तहत एक लाख करोड़ कृषि इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च होगा, कृषि पर खर्च होगा एक लाख करोड़। पंद्रह हजार करोड़ एनिमल हस्बेंड्री इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च होगा, यानी जो पशुपालन डेयरी है उन पर खर्च होगा पंद्रह हजार करोड़। चार हजार करोड़ रुपए हर्बल खेती के प्रमोशन के लिए दिया, दिया जाएगा और पाँच सौ करोड़ रुपया मधुमक्खी पालन के लिए, जिसका लाभ दो लाख लोगों को मिलेगा, और बीस हजार करोड़ रुपए मत्स्य संपदा के लिए दिया जाएगा। ये मैंने आपको सभी कवर करवा दिए, ये तो मैंने आपको एक स्पेशल रिवीजन के लिए करवाया कि आपका रिवीजन हो जाएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चाय के लिए जोरहाट ई नीलामी मंच का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो मैं आपको बता दूं चाय के लिए जोरहाट ई नीलामी मंच का उद्घाटन असम राज्य के अंदर किया गया, असम के अंदर। ओके, और असम के अंदर सबसे ज़्यादा चाय का उत्पादन भी होता है असम के अंदर। और हाँ, मैं आपसे पूछूं कि सबसे ज़्यादा किस जिले के अंदर चाय होती है, तो आपको फिर असम टिक नहीं करना है, ठीक है, तो फिर आपको टिक करना है दार्जिलिंग। दार्जिलिंग, और दार्जिलिंग जिला कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल के अंदर। राज्य पूछे तो असम के अंदर सबसे ज़्यादा चाय होती है, और जिला पूछे तो दार्जिलिंग। और दार्जिलिंग की चाय वही है जिसको सबसे पहले जीआई टैग दिया गया था दो हज़ार चार में, ये भी आपको याद रखना है। ओके, असम की बात आई, असम की राजधानी क्या है? दिसपुर असम की राजधानी है। सर्बानंद सोनोवाल यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं। ओके, काजीरंगा यहाँ पर नेशनल पार्क मिलेगा, आप यहाँ इमेज में देखिए, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम के अंदर मिलेगा आपको। राजीव गांधी ओरांग राष्ट्रीय उद्यान, डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान, मानस नेशनल पार्क और नामेरी राष्ट्रीय उद्यान यानी नेशनल पार्क आपको असम राज्य के अंदर मिलेंगे। ओके, ये सब आपको याद रखने हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राजीव गांधी किसान न्याय योजना शुरू करी है? राजीव गांधी किसान न्याय योजना, तो ये योजना शुरू करी है, आप देख रहे हो छत्तीसगढ़ सरकार ने ये योजना शुरू करी है।
ओके, और छत्तीसगढ़ सरकार ने, कांग्रेस की सरकार है यहाँ पर, तो राजीव जी, राजीव गांधी जी के नाम पर, जो कि पूर्व प्रधानमंत्री है, सातवें नंबर के प्रधानमंत्री हैं, और ये योजना शुरू करें 21 मई से, क्योंकि 21 मई को राजीव गांधी जो हमारे प्रधानमंत्री है, पूर्व प्रधानमंत्री है, उनकी पुण्यतिथि होती है। ओके, 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे को इनकी हत्या कर दी गई थी तमिलनाडु के अंदर लिट्टे जो एक आतंकवादी संगठन था उसके द्वारा। तो हम 21 मई को हम मनाते हैं आतंकवादी विरोधी दिवस। ओके, अब बात आई छत्तीसगढ़ की। सबसे पहले छत्तीसगढ़ मैप में कहाँ पर है, ये रहा छत्तीसगढ़। ओके, गठन कब हुआ इसका? 1 नवंबर 2000 में इसका गठन हुआ। रायपुर इसकी राजधानी है। भूपेश बघेल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। अनुसुईया उइके यहाँ की राज्यपाल है। ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है, अनुसुईया उइके, क्योंकि 99%, 90% चांस होते हैं कि भाई एग्जाम में, एग्जामिनर राज्यपाल से क्वेश्चन पूछे, मुख्यमंत्री से कम पूछते हैं, राज्यपाल से क्वेश्चन ज़्यादा पूछते हैं। विधानसभा सीटें यहाँ की 90 और लोकसभा सीटें 11 और राज्यसभा सीटें 5 हैं। राजभाषा यहाँ की हिंदी है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेसबुक ने छोटे व्यवसायों के लिए किस नाम से एक शॉपिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? अब फेसबुक भी कूद पड़ा है, ठीक है, इन्होंने भी अब एक अपना मोबाइल ऐप लॉन्च किया है फेसबुक ने, तो ये क्या है? Facebook shops. Okay, Facebook shops option B सही हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है। आप यहाँ पर भी कोई भी सामान ऑर्डर करके मंगवा सकते हो फेसबुक शॉप्स पर। और फेसबुक अभी हाल ही में बहुत कारणों से न्यूज में, जैसे अभी अभी इन्होंने फेसबुक ने कंपनी खरीदी है 400 मिलियन डॉलर में, जिसका नाम है Giphy, G I P H Y, Giphy company खरीदी है फेसबुक ने। और फेसबुक ने एक अपना कैंपेन लॉन्च किया है बॉलीवुड के साथ मिलकर, आई फॉर इंडिया, ठीक है, आई फॉर इंडिया, और बॉलीवुड के साथ मिलकर लॉन्च, इन्होंने कैंप, इन्होंने ये जो कैंपेन है लॉन्च किया है। और एक इन्होंने कैंपेन और लॉन्च किया है, इन्होंने क्या, प्रगति महिलाओं के लिए, प्रगति कैंपेन शुरू किया इन्होंने महिलाओं के लिए। और फेसबुक ने एक और कैंपेन लॉन्च किया है जिसका नाम है वी थिंक डिजिटल, ये भी इन्होंने कैंपेन लॉन्च किया है। और फेसबुक ने 9.99% रिलायंस जियो में एक, एक अपना हिस्सा भी खरीदा है, ठीक है, इन्वेस्ट किया है जियो के अंदर, रिलायंस जियो के अंदर। तो इन कारणों से फेसबुक आजकल न्यूज में चला हुआ है। और फेसबुक के सीईओ कौन है? मार्क जुकरबर्ग फेसबुक के सीईओ हैं। स्थापना 2004 में हुई थी, ठीक है, 4 फरवरी 2004 को इसकी स्थापना हुई थी, यानी फेसबुक चालू की गई थी। ओके, तो ये सब बातें आपको याद रखनी है। कैलिफोर्निया में इसका हेडक्वार्टर है फेसबुक का। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने उद्यमिता के लिए, युवाओं के लिए, युवाओं को प्रोत्साहित करने के लिए स्टार्टअप फंड लॉन्च किया है? तो ये स्टार्टअप फंड लॉन्च किया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा। ओके, और अब बात आई उत्तर प्रदेश की। सबसे पहले उत्तर प्रदेश कहाँ पर है मैप में, आप रेड कलर में देख पा रहे हो, है उत्तर प्रदेश। यहाँ पर गठन हुआ इसका 24 जनवरी उन्नीस सौ पचास को। लखनऊ यहाँ की राजधानी है। योगी आदित्यनाथ यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। आनंदीबेन पटेल यहाँ के राज्यपाल हैं। विधानसभा सीटें 404 हैं, लोकसभा सीटें 80 हैं जो कि सबसे ज़्यादा हैं। राज्यसभा सीटें 31 हैं। राजभाषा हिंदू और हिंदी और उर्दू है। ओके, और उत्तर प्रदेश ने अभी अभी एक तो स्टार्टअप फंड हो गया और एक युवा कृषि दुर्घटना योजना शुरू करी है और आयुष कवच मोबाइल ऐप लॉन्च किया, तो ये भी आप याद रखिए उत्तर प्रदेश के बारे में।
दुधवा नेशनल पार्क मिलेगा आपको उत्तर प्रदेश के अंदर। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस क्षेत्र में बर्फ के सफेद रंग को हरा हो जाने की घटना देखने को मिली है? तो आप इमेज में देख रहे हो ये बर्फ का पहाड़ है सारा, ठीक है, लेकिन अभी इसको देखो कुछ जगह पर ये हरी हो गई है। क्यों हरी हुई है? शैवालों के कारण, जो शैवाल होती है उनके कारण ये हरी हो गई बर्फ। तो ये कहाँ पर हुई है? ये हुई अंटार्कटिका के अंदर। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, अंटार्कटिका में हुई है। सफ़ेद बर्फ है उसको हरा देखा गया कि वो हरा हो गई है, हरी बर्फ हो गई सफ़ेद। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य को अम्फान नामक चक्रवात से नुकसान की भरपाई के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 500 करोड़ रुपए देने की घोषणा करी है? तो 500 करोड़ रुपए दिए जाएंगे ओडिशा को। और अभी अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पश्चिम बंगाल को 1000 करोड़ रुपए दिए हैं, 1000 करोड़ रुपए दिए हैं पश्चिम बंगाल को अम्फान से लड़ने के लिए, यानी जो अम्फान से नुकसान हुआ है अम्फान नामक चक्रवात से, उससे उभरने के लिए पश्चिम बंगाल को 1000 करोड़ दिए गए, अभी दिए गए हैं ओडिशा को 500 करोड़ रुपए। ओके, दोनों आपको याद रखने हैं। और अम्फान जो चक्रवात है इसका नाम किसने सुझाया, यानी किसने नाम दिया? थाईलैंड ने इसका नाम दिया अम्फान नाम का। ओके, जिसकी राजधानी बैंकॉक है, बहात यहाँ की जो है करेंसी है, बहात बैंकॉक यहाँ की राजधानी है थाईलैंड की। प्रयुत चन ओचा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, नहीं सॉरी प्रधानमंत्री है थाईलैंड के। ओके, चलिए और ओडिशा की बात आई है तो ओडिशा की भुवनेश्वर यहाँ की राजधानी है, बता दूं आपको यहीं पर अभी अभी ओडिशा, ओडिशा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर ओडिशा की राजधानी है। ओके, ये आपको याद रखना है। नवीन पटनायक यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं, गणेशी लाल यहाँ के जो है राज्यपाल हैं। स्थापना इसकी 26 जनवरी 1950 को हुई थी। ओके, लोकसभा सीटें 20 हैं, राज्यसभा सीटें 10 हैं। चलिए अब हम शुरू करते हैं आज की क्विज के आंसर्स। पहला क्वेश्चन है, लावणी नृत्य भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो लावणी नृत्य है कहाँ से? महाराष्ट्र से। लावणी, लावणी नृत्य बहुत एग्जाम पूछते हैं, तो महाराष्ट्र से संबंधित है। पैंगोंग सो झील ये मिलेगी आपको लद्दाख के अंदर। लद्दाख के अंदर बहुत सुंदर झील है, लेकिन खारे पानी की झील है। ओके, खारा पानी यहाँ पर पीने योग्य नहीं है। पैंगोंग सो दो तिहाई हिस्सा इसका भारत जो चीन के पास है और एक तिहाई हिस्सा इंडिया के पास है। तो आजकल जो भारतीय सेना और चीनी सेना इसके बीच इसको लेकर बहुत झड़प चली हुई है। तो आजकल ये बहुत न्यूज में पैंगोंग सो झील। सतीश धवन स्पेस सेंटर आपको कहाँ पर मिलेगा? ये मिलेगा आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश में कहाँ पर? श्रीहरिकोटा के अंदर। ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जिनको हम लौह पुरुष नाम के नाम से जानते हैं, तो इनका जन्मदिन हम मनाते हैं राष्ट्रीय एकीकरण दिवस के रूप में, यानी नेशनल यूनिटी के, यूनिटी डे। ठीक है, जो कि 31 अक्टूबर को होता है। दोबारा रिपीट करता हूँ, नेशनल यूनिटी डे के रूप में मनाते हैं हम सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्मदिन। हिंदी में बोले तो राष्ट्रीय एकीकरण दिवस, जो कि हम इकतीस अक्टूबर को मनाते हैं। टिहरी बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यह उत्तराखंड के अंदर। भारत का सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध कहाँ पर? उत्तराखंड के अंदर। तो ये आपके सामने आज की क्विज के क्वेश्चंस। ये वीडियो आपको कितना हेल्पफुल लगा प्लीज़ आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, कम से कम 3 दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें, क्योंकि इसको बनाने में बहुत मेहनत लगती है। अच्छे लगे तो प्लीज़ एक लाइक करें और डेली चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ओके, तो मिलते हैं कल की वीडियो में। Thanks for watching pkselfstudy.